और दोस्तों, अगर आप घर बैठे indusind Bank में अपना एक online zero balance saving account open करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप indusind Bank में अपना एक ऑनलाइन बैंक अकाउंट घर बैठे ओपन कर सकते हो। इस अकाउंट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इस अकाउंट के अंदर डेबिट कार्ड, चेकबुक, पासबुक मिल जाता है। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको जीरो बैलेंस का अकाउंट फैसिलिटी प्रोवाइड कर दिया जाता है। यहाँ पर आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस अकाउंट बिल्कुल जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप किस प्रकार से इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। दोस्तों, indusind Bank में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Account Opening Link मिल जाएगा। जैसे आप उसी लिंक पे क्लिक करोगे आप इसी साइट पे आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखने के लिए मिलता है अकाउंट ओपन करने के लिए, ओपन योर अकाउंट नाउ। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए बताया जाता है। जो भी आप मोबाइल नंबर इसी बैंक अकाउंट के अंदर लिंक कराना चाहते हो उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे आप मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दोगे वो आपका अकाउंट नंबर हो जाता है और यहाँ पर आपको शो कर देता है योर अकाउंट नंबर ईच लिख के आ जाता है और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर आपको प्रीफिक्स में 158 हो जाता है, ठीक है, मतलब 12 डिजिट का जो अकाउंट नंबर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद आपको टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को एंटर ओटीपी के जगह एंटर करना है। उसके बाद आपको वेरीफाई वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है, उसके बाद आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है और टर्म्स कंडीशन एक्सेप्ट करके आपको सेंड वेरिफिकेशन ओटीपी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड वेरिफिकेशन ओटीपी वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपका आधार नंबर पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें एक ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को एंटर करके टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करके कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जितने भी आपका डिटेल्स होगा आधार कार्ड में वो यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स के अंदर दिखने के लिए मिल जाएगा। इसी डिटेल्स को आपको देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ मैन्युअली डिटेल्स यहाँ पर आपको एंटर करने के लिए बताया जाता है, जैसे कि आपका ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पर अपना मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पर अपना मदर नेम फादर नेम डाल देना है। मदर नेम फादर नेम डालने के बाद यहाँ पर अपना लाइन ऑफ बिजनेस सिलेक्ट करना है, आपका बिजनेस क्या है या फिर आप क्या काम करते हो। उसके साथ यहाँ पर अपना ऑक्यूपेशन टाइप को सिलेक्ट करना होगा। ऑक्यूपेशन के बाद यहाँ पर अपना मंथली इनकम सिलेक्ट कर लेना है। मंथली इनकम के बाद यहाँ पर अपना एड्रेस तो दिखने के लिए मिल जाएगा, इसको आपको देख लेना है। अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस डिफरेंट है तो इसको आपको एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अपना ब्रांच को सिलेक्ट करना होगा, जो भी आप ब्रांच रखना चाहते हो आपका नज़दीकी वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ब्रांच को सिलेक्ट करके इसको आपको सबसे पहला जो ऑप्शन है वहाँ पर टिक करके आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद नॉमिनी डिटेल्स आप डाल सकते हो या फिर स्किप कर सकते हो। स्किप करने के लिए यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जीरो बैलेंस अकाउंट के अंदर इंडस डिलाइट अकाउंट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड और वर्चुअल डेबिट कार्ड के लिए दोनों को टिक करके आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी सेटअप करना होगा। बाय डिफ़ॉल्ट आपका मोबाइल आईडी यहाँ पर हो जाता है यूपीआई आईडी मोबाइल नंबर। उसके बाद मोबाइल बैंकिंग के लिए यहाँ पर अपना यूज़र नेम डालिएगा। उसके बाद एक आपको एम पिन सेट करना होगा जो एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करने के लिए। तो यहाँ पर आपको एक एम पिन डाल देना है। उसके बाद आपको एम पिन को कंफर्म करने के लिए दोबारा से एम पिन की जगह एंटर करना है। उसके बाद सभी डिटेल्स को डाल देने के बाद अगर आपको व्हाट्सअप बैंकिंग लेना है तो इसको टिक करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डिटेल्स डाल के कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपका अकाउंट समरी यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाएगा। अपना अकाउंट समरी को देख लेना है। जो भी आप डिटेल्स अभी फिल किए होंगे उसी डिटेल्स यहाँ पर आपको प्रीव्यू के तौर पे देखा जाएगा। इसको आपको देख लेना है। देखने के बाद यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा बैंकिंग का। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आपको टर्म्स कंडीशन आ जाएगा। इसको आपको पढ़ के यहाँ पर आपको एक्सेप्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद टर्म्स कंडीशन टिक हो जाएगा तो यहाँ पर आपको कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग करने के लिए बताया जाएगा, लेकिन अगर आप इनिशियल फंडिंग नहीं करोगे तब भी आपका अकाउंट ओपन हो चुका है। आप चाहे तो इनिशियल फंडिंग कर सकते हो, ये आपका इंटरेस्ट के अनुसार है। मैं आपको कहूँगा अगर आप इनिशियल फंडिंग नहीं करोगे तब भी आपका अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। आपका जो अकाउंट डिटेल्स होता है वो आपको एसएमएस के जरिए आपका मोबाइल नंबर जो आपने दिए होंगे उसमें सेंड कर दिया जाएगा। और वीडियो कॉल के जरिए केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको एसएमएस के जरिए आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा। उसी लिंक पे क्लिक करके आप अपना वीडियो कॉल स्टार्ट करके अपना केवाईसी आप घर बैठे वीडियो कॉल के जरिए कंप्लीट कर सकती हो। अगर आप इनिशियल फंडिंग करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अमाउंट एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको पे वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पर डेबिट कार्ड के जरिए, नेट बैंकिंग के जरिए या फिर यूपीआई के जरिए पेमेंट कर सकते हो। लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको चार स्टेप कंप्लीट हो गया है, आपका केवाईसी भी कंफर्म हो गया है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग नहीं करोगे तब भी अकाउंट ओपन हो चुका है। सो गाइस कुछ इस तरह से आप indusind Bank में अपना एक zero balance saving account open कर सकते हो, जो आपका पासबुक और एटीएम है बाय पोस्ट के जरिए आपके घर में आ जाएगा जैसे आप केवाईसी कंप्लीट कर लेते हो।